तो नाइन क्लास स्टार्ट करते हैं मैथमेटिक्स में 8.1 एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फॉर द एग्जामिनेशन पर्पस, जिसमें दे रखा है show that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other at right angles then it is a rhombus. तो यहाँ पे एक Quadrilateral की डायगोनल्स आपस में परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको शो करना है कि वो जो Quadrilateral होगा स्पेशली एक रोम्बस होगा, और रोम्बस की कंडीशन लोग जानते हैं जिसमें ऑल साइड इक्वल होती हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सारी साइड इक्वल दिखानी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को, question number third from NCERT 8.1 exercise. तो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नोट कर लिया है क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें यहाँ पे गिवन है कि जो डायगोनल्स हैं इस Quadrilateral के, देखिए मैंने Quadrilateral यहाँ पे बना दिया है जिसमें डायगोनल जो हो रही हैं आपस में बाइसेक्ट कर रही हैं और स्पेशली परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रही हैं, और सभी जगह 90 डिग्री एंगल होगा, मीन्स इस साइड 90 भी होगा, इस साइड 90 भी होगा, इस साइड 90 भी होगा और इस साइड भी 90 डिग्री होगा। और बाइसेक्ट का मतलब ये है कि डायगोनल हमारे पास ए सी और बी डी दो डायगोनल्स हैं जो ओ पॉइंट पे आपस में बाइसेक्ट कर रही हैं, यानी ये पार्ट इस पार्ट के इक्वल है, ये सारा ए ओ पार्ट ओ सी पार्ट के इक्वल है, ओ यहाँ बीच में लिखा हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको शो करना है रोम्बस। तो इसके लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सबसे पहले क्या शो करना है, show that quadrilateral A B C D is a rhombus. और रोम्बस के लिए मुझे सारी साइड इक्वल दिखानी है, यानी ए बी इक्वल दिखाना है बी सी के, और बी सी इक्वल दिखाना है डी सी के, और डी सी इक्वल दिखाना है मुझे ए डी के, यानी कि सारी सारी साइड मुझे दिखानी है इक्वल। और गिवन क्या है यहाँ पे, गिवन है कि ए सी एंड बी डी ये क्या है, डायगोनल्स, डायगोनल्स बाइसेक्ट, वो भी कैसी, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट, ये परपेंडिकुलर का साइन है, bisect each other, each other at O point. ठीक, ओके। अब चलिए शो करते हैं इसको, रोम्बस कैसे दिखाएंगे। तो हम लोग एक थ्योरम जानते हैं, by theorem if diagonals of a quadrilateral bisect each other then it is a parallelogram. तो ये नॉर्मल चीज़ हम लोग जानते हैं कि किसी भी Quadrilateral की अगर डायगोनल्स, किसी भी Quadrilateral की अगर डायगोनल्स हमारी जो होती हैं बाइसेक्ट करती हैं तो स्पेशली वो हमारा पैरेललोग्राम हो जाता है। ये बुक में थ्योरम दे रखी है जिसको हम लोग यूज़ करेंगे और जिससे ये Quadrilateral को एक नाम मिलेगा, वो नाम होगा पैरेललोग्राम। अब मुझे क्या करना है, इसको रोम्बस दिखाना है। तो रोम्बस दिखाने के मुझे सारी साइड इक्वल दिखानी है, और अभी मुझे कौन सी साइड इक्वल मिल गई है, इसका नाम पैरेललोग्राम मिलते ही अपोजिट साइड मुझे इक्वल मिल गई हैं। तो अपोजिट साइड इक्वल मैं यहाँ पे टिक कर लेता हूँ। Then opposite sides are equal, यानी कि ए बी इक्वल हो जाएगा डी सी के और ए डी इक्वल हो जाएगा बी सी के। तो दो चीज़ें इक्वल मिल गई हैं, लेकिन मुझे चारों इक्वल दिखानी है। तो चारों दिखाने के लिए अब मैं जो आपस में इक्वल नहीं दिखाई मैंने, अब मैं उनको इक्वल दिखाऊंगा। तो यानी कि मुझे ये साइड और ये साइड मुझे इक्वल दिखानी है। अपोजिट तो इक्वल है, लेकिन बाकी साइड जो इक्वल नहीं है उनको इक्वल दिखाने के लिए उन दो ट्रायंगल को आपस में दिखा दूंगा मैं कॉन्ग्रेंट। तो इसके लिए मैं ए ओ बी और दूसरा triangle A O D take कर लेता हूँ, जिसमें ये दोनों साइड्स आ रही हैं। तो हम दिखाते हैं दोनों कॉन्ग्रेंट। तो कॉन्ग्रेंट कैसे दिखाया जाएगा, तो देखिए पहला ट्रायंगल मैं ये सा ले रहा हूँ और दूसरा ट्रायंगल ये सा ले रहा हूँ, यानी कि ए ओ बी और दूसरा ट्रायंगल है ए ओ डी। तो इन दोनों में कॉन्ग्रेंट दिखाने के लिए सबसे पहले ओ ए लाइन जो है दोनों में कॉमन लाइन है, तो एक तो कॉमन साइड हो गई। दूसरी चीज़ भी मुझे यहाँ इक्वल मिल गई है, ओ बी जो है ओ डी के इक्वल है, डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर। तो ये चीज़ इक्वल हुई। एक चीज़ और चाहिए वो भी मुझे इक्वल मिल रहा है, 90 डिग्रीज दोनों में एंगल है, तो यानी कि बी ओ ए, देखिए बी ओ ए ये सा एंगल इक्वल है किसके, ए ओ डी के, और दोनों कितने हैं, नाइन्टीज़ हैं, तो ये भी मुझे इक्वल हो गया। ये भी हमारे पास कैसा है, गिवन है। तो तीन चीज़ें इक्वल मिल चुकी हैं। प्रॉपर्टी कौन सी लग रही है इसमें, इसमें लग रहा है साइड एंगल साइड प्रॉपर्टी से दोनों ट्रायंगल हो चुके हैं हमारे कॉन्ग्रेंट। तो यानी कि A O B is congruent to the A O D. तो यानी कि अगर ये दो कॉन्ग्रेंट प्रूफ हो गए, इसका मतलब ये है कि इनकी corresponding sides A B equal होगा किसके, ए डी के। तो ए बी साइड इक्वल हो जाएगी ए डी के। तो by C P C T A B is equal to A D. अब हमें अपोजिट साइड तो इक्वल ऑलरेडी मिल गई थी नंबर वन से, और नंबर टू मुझे यहाँ पे मिल चुका है, जिससे क्या कह सकते हैं कि सभी साइड इक्वल हो गई। क्यों, अपोजिट तो ऑलरेडी इक्वल हो गई थी, ये सी साइड इसके इक्वल थी और ये साइड इसके इक्वल थी। अब जो नॉन इक्वल थी मैंने उनको भी इक्वल दिखा दिया है, तो इससे सारी साइड इक्वल लिखी जा सकती हैं। तो by one and two A B is equal to B C is equal to D C is equal to A D, और जिससे ये शो होता है hence quadrilateral A B C D is a rhombus. तो इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, जैसे काफ़ी क्वेश्चंस हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं next question, question number four.
तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे show that the diagonals of square are equal and bisect each other at right angle. तो मुझे यहाँ पे शो करना है कि एक जो स्क्वायर है, जो स्क्वायर मैंने जो बना रखा है ए बी सी डी, इसकी डायगोनल्स मुझे इक्वल दिखानी है, यानी मुझे ए सी दिखाना है बी डी के इक्वल, और साथ मुझे ये भी शो करना है कि जो इसकी डायगोनल्स हैं वो बाइसेक्ट कर रहे हैं वो भी राइट एंगल पे। मुझे यानी ये, ये वाला बाइसेक्ट भी दिखाना है और साथ मुझे स्पेशली यहाँ पे 90 डिग्री एंगल भी दिखाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे। सबसे पहले दिखाते हैं इसकी डायगोनल को इक्वल। तो उसके लिए आते हैं इन ट्रायंगल। देखिए डायगोनल इक्वल दिखानी है, मीन्स ए सी बी डी के इक्वल दिखाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कॉन्ग्रेंसी अप्लाई करने के लिए डिसाइड करेंगे कि आखिर कौन से दो ट्रायंगल लिए जाएं जिसमें ये दो साइड आ जाएं जो मुझे यहाँ पे इक्वल दिखानी है। तो यानी मुझे एक चाहिए बी डी और एक मुझे चाहिए ए सी। तो आपको दो ट्रायंगल टेक करने हैं। काफ़ी ट्रायंगल ऐसे मिल रहे हैं, लेकिन मैं स्पेशली ले रहा हूँ ए बी सी। देखिए ए बी सी में ए सी लाइन आ गई, और दूसरा ले रहा हूँ बी डी ए, एक ए बी सी और एक B D A, B D A. तो ये दो ट्रायंगल मैं दिखाता हूँ कॉन्ग्रेंट, जिससे हमारे पास ये दोनों डायगोनल हो जाएंगी इक्वल। तो चलिए दिखाते हैं इनको। तो सबसे पहले मुझे ट्रायंगल चाहिए एक ये सा वाला। चलिए इसको कलरिंग कर लेते हैं ताकि अच्छे से ये ट्रायंगल यहाँ पे दिख जाए कि आखिर कौन से दो ट्रायंगल लेने हैं यहाँ पे। एक तो ये ट्रायंगल चाहिए और दूसरा ट्रायंगल मुझे यहाँ पे ये ट्रायंगल चाहिए। तो ये दो ट्रायंगल मुझे दिखाने हैं कॉन्ग्रेंट। तो देखते हैं इसमें तीन चीज़ें कौन कौन सी इक्वल मिल रही हैं। तो बिल्कुल सही है, सबसे पहली चीज़ आप सही बता रहे हो, A B equal to A B मिल गया। ये कौन सी है, कॉमन साइड। ठीक, तो कॉमन साइड हो गई है। दूसरी चीज़ बिल्कुल सही है, स्क्वायर है तो अपोजिट साइड कैसे होंगी, इक्वल होंगी। तो यानी ए डी जो इक्वल होगा बी सी के। तो क्या लिखते हैं, opposite sides are equal in square. तो एक चीज़ तो ये इक्वल हो गई, दो चीज़ें इक्वल हो गई, तीसरी चीज़ मुझे इक्वल चाहिए ताकि कॉन्ग्रेंट ये प्रूफ हो जाए। तो तीसरी चीज़ यहाँ पे देखिए डायगोनल बिल्कुल नहीं, डायगोनल इक्वल नहीं हो सकती क्योंकि ये तो प्रूफ करना है। तो इसके बाद ये देखिए हर एक एंगल जो होता है स्क्वायर में 90 डिग्री का ऑलरेडी पहले से होता है। तो यानी कि एंगल ए जो होगा एंगल बी के इक्वल होगा, क्योंकि हर एक एंगल क्या होता है 90 डिग्री होता है। तो यानी कि तीन चीज़ें इक्वल हो चुकी हैं। तो by side angle side प्रॉपर्टी से दोनों ट्रायंगल हो चुके हैं कॉन्ग्रेंट। तो यानी कि triangle A B D congruent to the A B C. जब कॉन्ग्रेंट हो गए तो बाई सी पी सी टी इसकी डायगोनल्स हो जाएंगे हमारी इक्वल, तो यानी A C equal to B D. तो एक आंसर हमारा तो आ गया। अब सेकेंड आंसर यहाँ दिखाना है कि दोनों डायगोनल कर रहे हैं आपस में परपेंडिकुलर बाइसेक्ट। तो बाइसेक्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मुझे ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट इक्वल दिखाना है, मुझे ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के इक्वल दिखाना है। तो हम लोग को फिर डिसाइड करना है कि आखिर कौन से ट्रायंगल लिए जाएं जिसमें ये दोनों साइड आ जाएं। तो उसके लिए मैं बताता हूँ कौन से लिए जाएंगे। एक ट्रायंगल लेता हूँ मैं ये सा वाला, क्योंकि इसमें ये साइड आ रही है, और एक ट्रायंगल लेता हूँ मैं ये सा वाला जिसमें ये साइड आ रही है। तो यानी कि मैं लेता हूँ एक ए डी ओ और एक लेता हूँ मैं यहाँ पे बी ओ सी। तो इन दोनों को दिखाते हैं कॉन्ग्रेंट। तो कॉन्ग्रेंट दिखाने के लिए देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें मिल रही मुझे इक्वल। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ कौन सी इक्वल मिल चुकी है, बिल्कुल सही है। मुझे सबसे पहली चीज़ यहाँ पे इक्वल मिल चुकी है कि ए डी इक्वल होगा बी सी इक्वल होगा, क्योंकि अपोजिट साइड। एक चीज़ इक्वल मिल गई। सेकंड चीज़ क्या होगी इक्वल, तो सेकंड चीज़ हमारे पास इक्वल हो जाएगी ये एंगल, ये वाला एंगल, इसको नंबर डाल देते हैं नंबर वन, इसका नंबर टू डाल देते हैं, इसका नंबर थ्री डाल देते हैं, इसका नंबर फोर डाल देते हैं। देखिए एंगल वन जो होगा इक्वल होगा एंगल फोर के, और एंगल टू जो इक्वल होगा एंगल थ्री के। तो ये आप सोचेंगे ये कैसे इक्वल हो गया, ये ऐसे इक्वल हो गया क्योंकि ए डी जो लाइन है बी सी के पैरेलल तो है, कि square A also a parallelogram, तो पैरेललोग्राम तो स्क्वायर भी होता है, तो ये लाइन तो पैरेलल तो है। जब पैरेलल है तो ये वाला एंगल अल्टरनेट इंटीरियर होने की वजह से आपस में हो जाएगा इक्वल। तो इसलिए मैं यहाँ लिखूंगा कि A D is parallel to B C. जब पैरेलल है तो angle one is equal to angle four by alternative interior angles. तो एक चीज़ और इक्वल मिल गई है। इसी तरह से एंगल टू जो होगा सेम एज एंगल थ्री के इक्वल हो जाएगा। वहां पे कौन सी लाइन पैरेलल मिली है, देखिए वही लाइन ली, बस क्या चेंज हुआ है, ट्रांसवर्सल लाइन चेंज हुई है। पहले बी डी थी ट्रांसवर्सल लाइन और इस बार कौन सी है, ए सी लाइन है। तो यानी मुझे यहाँ पे दो चीज़ें, तीन चीज़ें इक्वल मिल चुकी हैं। एक एंगल साइड मिली, दो एंगल मिले, तो यानी by angle side angle property से ये दोनों ट्रायंगल हो चुके हैं हमारे कॉन्ग्रेंट। तो यानी कि A O D is a congruent triangle to the B O C.
ए के साथ बी आएगा क्योंकि ए के साथ बी इक्वल है, ए के साथ कौन सा इक्वल है, ए के साथ इक्वल है सी इक्वल है, तो यानी ए के सामने सी होना चाहिए और डी के सामने कौन सा होना चाहिए, फोर, यानी कि बी होना चाहिए। या कि इसका ख्याल रखिएगा, इसी का यूज़ है क्योंकि फिर कॉस्मेटिक साइड आपकी गलत हो जाएंगी। तो अब इतना हो जाने के बाद बाई सी पी सी टी हम लोग कह सकते हैं कि ए ओ जो होगा किसके इक्वल होगा, ओ सी के इक्वल होगा, और साथ में डी ओ जो इक्वल होगा वो ओ बी के इक्वल होगा, यानी कि ये डायगोनल्स कर रही है बाइसेक्ट। तो ये चीज़ तो शो हो गई। सेकंड चीज़ दिखा रही थी मुझे यहाँ पे कि 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर रही हैं। अब ये 90 डिग्री कैसे दिखाएंगे, तो इसके लिए एक बार आपको दोबारा से इसको कॉन्ग्रुएंट दिखाना पड़ेगा। बिल्कुल ये काफ़ी लॉन्ग क्वेश्चन है, ये काफ़ी चीज़ें इसमें बोली गई थी और हर एक चीज़ को लाने के लिए अलग से ही प्रूव करना पड़ता है। तो इसलिए नेक्स्ट चीज़ है थर्ड पार्ट, मीन्स राइट एंगल दिखाने के लिए, मीन्स ये एंगल, ये एंगल क्या दिखाना है, राइट दिखाना है। सारे 90 हो जाएंगे अगर एक एंगल भी आप 90 दिखा देते हैं, क्योंकि अपोजिट एंगल इक्वल हो जाएंगे, बाय लीनियर पेयर इक्वल हो जाएगा। तो कोई एक एंगल 90 दिखा देंगे तो आंसर हमारा आ जाएगा। लेकिन कैसे दिखाएंगे उसके लिए फिर से दो ट्रायंगल टेक करेंगे और फिर से दिखाएंगे उनको कॉन्ग्रुएंट। इस बार लेंगे ट्रायंगल ये सब वाला और एक लेंगे ये सब वाला, ताकि ये दो एंगल इक्वल दिखाए जा सकें। तो इसलिए आते हैं triangle A O B and triangle A O D. तो दिखाते हैं इसमें तीन चीज़ें इक्वल। तो सबसे पहली बात, A O is equal to A O is a common side. इसके बाद एक और चीज़ यहाँ इक्वल मिल जाएगी, O B is equal to O D. ये तो अभी मैंने दिखाया है, प्रूफ किया है, प्रूफ ऑलरेडी प्रूव्ड। इसके बाद एक चीज़ और इक्वल हो जाएगी, वो कौन सी इक्वल हो जाएगी, A B equal to A D. क्यों इक्वल हो जाएगी? बिल्कुल बात सही है, स्क्वायर है, all side are equal, all side are equal in square. मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, इसको कंप्लीट लिख लीजिएगा। तो यह तीन चीज़ें इक्वल दिखा दी मैंने। जब तीन चीज़ें इक्वल दिखा दी हैं तो by side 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 property से दोनों ट्रायंगल हो गए हमारे कॉन्ग्रुएंट। तो यानी कि A O P is a congruent to the triangle A O D. जब कॉन्ग्रुएंट हो गया तो बाय सी पी सी टी ये दो एंगल हो जाएंगे हमारे इक्वल, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट तो हो गए। जब ये इक्वल हो जाएंगे तो दोनों कितने हो जाएंगे, 90 90 क्यों हो जाएंगे, ऐसा कहते हैं कि नंबर डाल देते हैं। तो एंगल इसका नाम डालते हैं 5, इसका डाल देते हैं 6। तो यानी कि by C P C T angle 5 angle 6 equal हो जाएगा। अब इक्वल तो हो गया, लेकिन 90 कैसे इक्वल हो जाएंगे, तो बाई लीनियर पेयर। थोड़ा वेट करिए, थोड़ा सा लॉन्ग है लेकिन स्टेप बस कंप्लीट होने वाले हैं। तो बाई लीनियर पेयर दोनों का जो सम होगा 180 होगा। अब दोनों के दोनों तो इक्वल हैं, जब दोनों इक्वल हैं तो यहाँ भी एंगल 5 यहाँ पे लिखा जा सकता है और दोनों को ऐड करके यहाँ पे 180 लिखने पे एंगल 5 हमारा जो आ जाएगा 90 आ जाएगा, क्योंकि 2 से डिवाइड हो जाएगा 180। अब एंगल 5 जब 90 हो गया तो एंगल 6 भी 90 हो जाएगा, जब एंगल 6 90 होगा तो उसके अपोजिट एंगल भी 90 हो जाएगा, वर्टिकल अपोजिट एंगल, और 5 के वर्टिकल अपोजिट एंगल ये भी 90 हो जाएगा। तो यानी सारे के सारे 90 एंगल हो गए, तो यानी कि डायगोनल सी करती हैं बाइसेक्ट। तो लिख देते हैं यहाँ पे छोटा सा, तो सो Diagonals perpendicular bisect each other. अच्छा अच्छा लिख लीजिएगा, मैं थोड़ा जल्दी लिख रहा हूँ, आपको मेथड मेन क्लियर हो चुका है तो इसको अच्छे से लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। काफ़ी क्वेश्चन आज हो गए, लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चंस हो गए, तो कल कराते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में।